do Sathi TV channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, दांत का दर्द यदि किसी के होता है तो वो खुद ही समझ सकता है कि ये कितना परेशानी भरा होता है। यदि किसी के दांत के दर्द रात को होना शुरू हो गई तो ये समझ लो दिन उगना मुश्किल हो जाता है और आदमी दवाइयाँ लेते लेते थक जाता है, परंतु दांत का दर्द ठीक नहीं होता। ऐसी स्थिति में पूरी रात की नींद खराब होती है, घर वालों को परेशानी भुगतनी पड़ती है और डॉक्टर से आप जितनी भी दवाइयाँ पूछेंगे वो सब भी समय पाके ठीक करती हैं। मगर आज मैं आपको एक घरेलू उपाय बता रहा हूँ जो मैंने स्वयं काम में लिया है। उस उपाय को करके आप dant dard को तुरंत ठीक कर सकते हैं। <coughs> सॉरी। ये उपाय आप अपनी किचन के द्वारा जो सामान है उसी के द्वारा आप ठीक कर सकते हैं। अब आपको करना क्या है? आपको करना है, जब भी आपकी दांत में दर्द हो रहा हो, कहीं भी दांत में, जाड़ में, मसूड़ों में कहीं भी दर्द हो रहा हो, तो आपको करना क्या चाहिए, एक गिलास गर्म पानी कीजिए। गर्म पानी इतना होना चाहिए कि आप मुंह में उसको दो मिनट रोक सकें, इतना गर्म पानी होना चाहिए। एक गर्म पानी का गिलास कांच के कांच के गिलास में गर्म पानी लीजिए और उसमें आधा चम्मच सेंधा नमक अथवा घरेलू नमक कोई भी हो, वो नमक पीसा हुआ नमक मिलाइए और नमक मिलाने के बाद में आप उसको गरारा कीजिए। गरारा करेंगे तो एक गरारा करने में कम से कम एक मिनट लगाइए और इस तरह आप पांच गरारे कीजिए। पांच गरारे करने के बाद में वो गिलास खाली हो जाएगा आपका और आपको हाथों हाथ दूसरे सादे पानी से मुंह साफ नहीं करना है। थोड़ी देर यानी पाँच मिनट तक लगभग जो गरारे आपने किए हैं वैसा का वैसा ही उसी पानी से जो गरारे किए हैं वैसी ही स्थिति में आपको रहना है और पाँच सात दस मिनट के बाद में आप अपना मुंह साफ दूसरे गर्म पानी से ही कीजिए, ठंडा पानी नहीं। और फिर आपको ये देखिए चुटकियों में आराम मिल जाएगा। मतलब आप सोच ही नहीं सकते वास्तव में कितना कारगर है। मेरे स्वयं के ये दर्द हुआ था और मैंने पूरी रात परेशानी से निकाली और सुबह किसी बुज़ुर्ग आदमी को पूछा कि रात को तो नींद नहीं आई, कारण क्या रहा? तो मैंने बताया दांत में दर्द, बड़ा दर्द हो रहा था, जाड़ में दर्द हो रहा था। तो उन्होंने मेरे को बताया और मैंने तुरंत वो उपाय किया और मतलब आप ये समझ लीजिए नाइन्टी परसेंट फ़ायदा तुरंत मिल गया।
ऐसी स्थिति में आप भी यदि आपके जाड़ में कभी दर्द होता है, दांत में कभी दर्द होता है या बच्चों के दर्द होता है, बुज़ुर्गों के दर्द होता है दांत में, तो ये उपाय कीजिएगा। उसके बाद में मैंने लगातार एक दिन में तीन बार ये गरारे किए नमक मिले हुए गर्म पानी के, और दूसरे दिन मेरे दांत एकदम ठीक हो गए और महीनों तक कहीं कोई परेशानी नहीं आई। और शुगर पेशेंट यदि आप हैं और जाड़ में दर्द होने लग जाता है तो मिटना बहुत मुश्किल हो जाता है। ऐसी स्थिति में आपके लिए तो ये रामबाण दवा है। और घर में बच्चों के लिए भी रात को बच्चों के दांत दांत में दर्द हो जाता है, जाड़ में दर्द होता है, बच्चे मीठे खाए बिना नहीं रहते, टॉफ़ियाँ वगैरह खाते हैं, तो ऐसी स्थिति में आप ये प्रयोग कीजिए और जल्दी से जल्दी फ़ायदा पाइए। वैसे रूटीन में भी आप यदि ये प्रयोग करते हैं तो कहीं कोई नुकसान की बात नहीं है। हफ्ते में मैं कहूँगा दो बार ये प्रयोग ज़रूर कीजिएगा। यदि आपके दांतों में, मसूड़ों में कहीं कोई तकलीफ़ है, दर्द है, तो आप ये कर सकते हैं। वीडियो पसंद आता है सारे दोस्तों में शेयर कीजिएगा, सारी माताओं बहनों को ये वीडियो शेयर कीजिएगा, क्योंकि उनके लिए बहुत ही काम का वीडियो है। बच्चों के दांतों में दर्द होता ही रहता है, ऐसी स्थिति में उनके लिए ये वीडियो बहुत ही उपयोगी है।